Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका Ancient History of India के लेक्चर नंबर 22 में। भारत के प्राचीन इतिहास के लेक्चर नंबर 22 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लेक्चर नंबर 21 में मौर्यन एम्पायर के सब सीरीज को हम लोगों ने कंक्लूड किया कि क्या वो कारण रहे होंगे जिनकी वजह से शायद मौर्यन एम्पायर डिक्लाइन हुआ होगा, मौर्यन एम्पायर खत्म हुआ होगा। आज का हमारा जो लेक्चर नंबर 22 है, इस श्रृंखला को आगे बढ़ाएगा कि जब मौर्यन एम्पायर का डिक्लाइन हो गया तो अगले मेजर एम्पायर के राइज होने से पहले, मतलब गुप्ता एम्पायर, गुप्ता डायनेस्टी के राइज होने से पहले, ये बीच का जो लगभग 500 साल का पीरियड रहा 200 बीसी से लेके 300 सीई तक का, क्या-क्या मेजर चेंजेस होंगे, कौन-कौन सी डिफरेंट डिफरेंट डायनेस्टीज आई होंगी, क्या मेजर कल्चरल चेंजेस हुए होंगे, इंटरनेशनल ट्रेड में चेंजेस हुए होंगे, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स में चेंजेस होंगे, सोसाइटी में चेंजेस होंगे, रिलीजन में चेंजेस होंगे, आर्ट एंड आर्किटेक्चर में चेंजेस हुए होंगे। तो आज का हमारा जो लेक्चर है, लेक्चर नंबर 22, ये शुरुआत करेगा इस इंटरैक्शन और इनोवेशन के 500 साल के पीरियड के डिस्कशन को। मतलब 200 बीसीई से लेके 300 सीई तक का ये जो मेजर पीरियड है, अलग-अलग डायनेस्टीज, चाहे इसमें शुंगाज हों, कुषान्स हों, शाका पहलवाज हों, इसके अलावा और भी बहुत सारे डायनेस्टीज, कब उनका राइज हुआ, कैसे उन्होंने रूल किया, कैसे वो क्यों डिक्लाइन हुई, कब डिक्लाइन हुई, major rulers, major emperors, major features, इन सभी को अगले कई लेक्चर्स के थ्रू आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे दोस्तों। और आज के लेक्चर की तरह हमारे प्रीवियस लेक्चर्स और फ्यूचर लेक्चर्स के लिए जो मेन रेफरेंस मटेरियल है, सोर्स बुक है, वो है a history of ancient and early medieval India by Upendra Singh, या भारत एवं पूर्व मध्यकालीन भारत का इतिहास बाय उपेंद्र सिंह। दोस्तों, सबसे अच्छी बात इस बुक की यह है कि बहुत कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से Ancient History या भारत के प्राचीन इतिहास को कवर करती हुई ये किताब इंग्लिश के साथ-साथ हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है। तो जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं जिनको दिक्कत आती है कि इंग्लिश मीडियम के लिए तो बहुत सारे सोर्सेज हैं, हिंदी मीडियम हम किससे पढ़ें, मुझे लगता है ये बुक उनके लिए एक मेजर सॉल्यूशन या सोर्स हो सकता है। और दोस्तों, जैसा हमने Indian Economy में किया, भारत की अर्थव्यवस्था के लेक्चर्स में किया, अब हम कोशिश करेंगे कि रेगुलरली Ancient India के लेक्चर्स आप तक पहुंचे। और ये करने के लिए जो अभी तक 2 घंटे या 2 घंटे से ज्यादा के बड़े लेक्चर्स थे, उसके बजाय हम कोशिश करेंगे कि लगभग 1 घंटे के लेक्चर्स को रफली 1 या 2 वीक में आपके साथ हम साझा करते रहें, रोल आउट करते रहें।
लेक्चर नंबर 21 में हमने एंड किया मौर्यन एम्पायर के डिस्कशन को अशोका और बुद्धिज्म के डिस्कशन के साथ, अशोका का क्या धम्मा रहा उसके साथ, क्या स्कल्पचर और आर्किटेक्चर के मेन फीचर्स रहे उसको डिस्कस किया, मौर्यन एम्पायर के डिक्लाइन को डिस्कस किया और फाइनली कंक्लूड किया कि मौर्यन एम्पायर के क्या फीचर्स रहे होंगे, क्या अनसर्टेनिटीज हैं और क्यों मौर्यन एम्पायर इतना इंपॉर्टेंट माना जाता है Ancient History of India में। आज का हमारा लेक्चर दोस्तों, लेक्चर नंबर 22, शुरुआत करेगा एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन से कि जो 500 साल का पीरियड है 200 BC to 300 CE क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद एक एक करके जो अलग-अलग डायनेस्टीज हैं जैसे शुंगा डायनेस्टीज, इसके अलावा इंडो ग्रीक्स कॉइन्स जो उस वक्त हमको मिले, क्या उसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, हिस्ट्री के बारे में हमें क्या पढ़ाते हैं, क्या समझाते हैं, क्या इंफॉर्मेशन हमें देते हैं। फिर हम बात करेंगे शाका पहलवास की या साइथो पार्थियंस की, और लेक्चर नंबर 23 में इसी डिस्कशन को हम आगे बढ़ाएंगे। लेक्चर नंबर 23 में और जो डायनेस्टीज हैं उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ ट्रेड के बारे में, रिलीजन के बारे में, सोसाइटी के बारे में, एग्रीकल्चर के बारे में, एक्सचेंजेस के बारे में भी लेक्चर नंबर 23, 24 के थ्रू, 25 के थ्रू आपके साथ बहुत सारी इंफॉर्मेशन को शेयर करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं lecture number 22 of Ancient History of India. 1911 का वो साल जब उस वक्त के एंटिक्विटीज के एक एंथुजियास्टिक कलेक्टर जिनका नाम रहा पंडित राधा कृष्णन जी, उन्होंने मथुरा के एक गांव जिसका नाम रहा मठ, उसका एक माउंड था टोकरी टीला, और एग्रीकल्चरल फील्ड्स के बीच में, मतलब खेतों के बीच में उनको एक अनयूजुअल सी स्टोन इमेज उस वक्त मिली। और अगर आप इस स्टोन इमेज को देखेंगे तो इस स्टोन इमेज के ना ही तो धड़ है मतलब हेड है, ना ही इसके आर्म्स हैं मतलब ना ही इसकी बाहें हैं। ये दोनों चीजें मिसिंग रही। लेकिन इसके बावजूद ये जो स्टोन स्टैच्यू है ये फिर भी इतनी ज्यादा रिफ्लेक्टिव रही एक लाइफ साइज वॉरियर किंग की। अगर आप इनका राइट हैंड देखें तो राइट हैंड में एक बड़ा मेस है, राजदंड है, और अगर इनका आप लेफ्ट हैंड देखें तो उनकी जो स्वॉर्ड थी उसका जो ऑर्नामेंटेड पार्ट है या टॉप पार्ट है उसको मजबूती से पकड़ा हुआ दिखाई देता है। इनकी जो ट्रिम बॉडी थी बड़े ही सिंपल नी लेंथ, घुटनों तक एक ट्यूनिक में, इसके अलावा ट्यूनिक को वेस्ट पे एक बेल्ट से बांध दिया गया हो। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो इनके एंकल लेंथ या मतलब कि नीचे पैरों तक आउटर रोब पहने हुए दिखाई देते हैं। इनके पैर थोड़े से अनयूजुअली लार्ज हैं, लेकिन बड़े हैवी बूट्स में उनको स्ट्रैप्ड किया हुआ है और एंकल्स के आसपास उनको बांधा हुआ है।
और अगर आप इनके पैर देखें तो ग्राउंड पे बड़े फर्मली प्लांटेड हैं और इस तरह का पोज है जैसे कि एक्शन और स्टेबिलिटी दोनों को एक साथ ये रिफ्लेक्ट करते हों। और इस डैमेज्ड कंडीशन में भी इमेज से स्ट्रेंथ, पावर और अथॉरिटी रेडिएट होती हुई दिखाई देती है। अब आप सभी सोच रहे होंगे कि किस वॉरियर किंग, किस राजा की इमेज ये होगी। ये जो स्टोन स्टैच्यू है, ये इसके नीचे एक ब्रह्मी इंस्क्रिप्शन भी कैरी करता है जिसमें इस राजा का नाम लिखा हुआ है और वो नाम है किंग कनिष्का। कनिष्का कुषाण डायनेस्टी को बिलोंग करते थे और ये जो पीरियड रहा 200 बीसी से लेके 300 सीई तक का, इस दौरान जो बहुत सारी डायनेस्टीज आई और गई, उसमें से कुषाण डायनेस्टी भी एक मेजर डायनेस्टी उस वक्त रही। और ये 500 साल का जो पीरियड है, जो शुरू होता है 200 बीसी से खत्म होता है 300 सीई, हिस्टोरिकली कई रीजन से बहुत सिग्निफिकेंट माना जाता है। जैसे अगर आप नॉर्थ इंडिया देखें, उत्तर भारत देखें, तो उस वक्त नॉर्थ वेस्ट की तरफ से, उत्तर पश्चिम की तरफ से कई सारे invasion attack India, Indian subcontinent पे होते हुए देखे गए। और इस वजह से अभी तक सिविलाइजेशन का जो पावर सेंटर था, पॉलिटिकल सेंटर था, जो जनरली मगध रीजन के आसपास था, अब वो शिफ्ट होता हुआ दिखाई देता है नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया की तरफ। पहला बड़ा चेंज इसी 500 साल के अंदर 200 बीसीई से लेकर 300 बीसीई तक जो डेक्कन है, मतलब साउथ इंडिया है या फार साउथ है, अब वो भी धीरे-धीरे स्टेट पॉलिटी और सोसाइटी की तरफ ट्रांजिशन करता हुआ दिखाई देता है। और अगर आप पूरे सब कॉन्टिनेंट को देखें तो उसमें जो शहरी जीवन है, सिटी लाइफ है, अब वो नए-नए एरियाज में फैलती हुई दिखाई देती है। इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्राफ्ट्स, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आर्ट्स, अलग-अलग टाइप के क्राफ्ट पर्सन्स, उन्होंने लार्जर क्वांटिटीज में अलग-अलग वैरायटी की गुड्स, क्राफ्ट्स को प्रोड्यूस करना शुरू किया। और ये जो ट्रेड रहा सिर्फ इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर ही नहीं, लेकिन इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बाहर भी फ्लरिश होता हुआ दिखाई देता है। और इस वजह से अब मनी एक बहुत इंपॉर्टेंट मीडियम ऑफ एक्सचेंज के तौर पे उभरता हुआ दिखाई देता है। मतलब बार्टर सिस्टम, एक्सचेंज सिस्टम कम होता हुआ दिखाई देता है और ट्रेड क्योंकि फ्लरिश हो रहा है, मनी एक प्रोमिनेंट पोजीशन गेन करती हुई दिखाई देती है। अगर कल्चरल विंड्स के बारे में आप बात करें तो सब कॉन्टिनेंट में क्योंकि अलग-अलग इन्वेजन्स हुए, एक्सपेंशन ऑफ ट्रेड हुआ, नॉर्थ वेस्ट पॉलिटिकल सेंटर बनने लग गया, तो नॉर्थ वेस्ट पर्टिकुलरली एक मेजर कल्चरल सेंटर के तौर पे इमर्ज होना शुरू हो गया।
साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो इमेजेस की वर्शिप, मतलब मूर्ति पूजा, श्राइन्स के अंदर, टेम्पल्स के अंदर, रिलीजियस सेंटर्स के अंदर एक इंपॉर्टेंट पार्ट बनती हुई दिखाई देती है आम लोगों की रिलीजियस लाइफ की। और ये सिर्फ एक पर्टिकुलर रिलीजन से रिलेटेड नहीं है, लेकिन अलग-अलग रिलीजन्स, अलग-अलग कल्ट्स, सेक्टेरियन बाउंड्रीज को क्रॉस करता हुआ एक बड़ी कॉमन थीम है कि लोग अब कहीं ज्यादा इमेज वर्शिप में बिलीव करते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा जो रिलीजियस एक्टिविटी है ये अब इंस्टीट्यूशनलाइज होना शुरू हो गई और ये रिफ्लेक्शन हमें दिखाई देता है इस पीरियड से रिलेटेड संबंधी जितनी भी रिलीजियस टेक्स्ट हैं, परमानेंट रिलीजियस स्ट्रक्चर्स हैं और अलग-अलग इंस्क्रिप्शंस हमें जो इस वक्त के या इस पीरियड को रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा स्टोन स्कल्पचर के कई सारे सोफिस्टिकेटेड स्टाइल्स हमें दिखते हैं और ये कोएग्जिस्ट करते हैं टेराकोटा आर्ट। टेराकोटा आर्ट मतलब जो मिट्टी की, क्ले की चीजें बनी हुई दिखाई देती हैं उनके साथ साथ, इसका मतलब टेराकोटा आर्ट और स्टोन स्कल्पचर दोनों कोएग्जिस्ट एक साथ हमें डेवलप इवॉल्व होते हुए दिखाई देते हैं, फ्लरिश होते हुए दिखाई देते हैं। और इस पीरियड की हिस्ट्री के अगर आप सोर्सेस की बात करें तो बहुत सारे सोर्सेस हैं, डाइवर्स कई सारे सोर्सेस हैं, जैसे जातक जो हैं या जैनिज्म से रिलेटेड जातक कथाएं जो हैं वो ऑर्डिनरी लोगों की, ट्रेडर्स की, ट्रैवलर्स की लाइफ के बारे में हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन देते हैं। इसके अलावा अगर आप बुद्धिस्ट वर्क्स को देखें तो उसमें भी हमें बहुत सारे इंसिडेंटल हिस्टोरिकल रेफरेंसेस मिलते हैं, जैसे कि मिलिंद पन्हा या फिर ललित विस्तारा में। सिमिलरली अगर जैना टेक्स्ट आप देखें तो जैनिज्म की जो हिस्ट्री है, इसके अलावा इंसिडेंटल रेफरेंसेस हैं हिस्टोरिकल वैल्यूज के, उसके बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करते हुए दिखाई देते हैं। और पॉलिटिकल हिस्ट्री का जो सबसे इंपॉर्टेंट मेन सोर्स इस वक्त का हमें दिखाई देता है वो है पुराण या द पुराणास। ये अलग बात है कि चाहे बुद्धिस्ट वर्क्स हों या फिर जैना टेक्स्ट हो या पुराणास हो या जातक स्टोरीज हो, इनमें कई बार ऐसा हो सकता है कि कई इंफॉर्मेशन को लेके कंफ्लिक्ट हो, कई इंफॉर्मेशन एक में कुछ हो दूसरे में कुछ हो, लेकिन ओवरऑल हिस्ट्री के बारे में अगर इन सोर्सेस को आप मिलाएंगे तो चाहे पॉलिटिकल हिस्ट्री हो, कल्चरल हिस्ट्री हो, रिलीजियस हिस्ट्री हो, ट्रेड कॉमर्स की बात हो, ये सारी इंफॉर्मेशन इनसे आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और जो पुराण हैं या फिर एपिक्स हैं, बड़े ही रिच सोर्स हैं इंफॉर्मेशन के, खास तौर से जो अर्ली शुरुआती दौर के हिंदू कल्ट्स हुए और रिलीजियस प्रैक्टिसेस हुई उनके बारे में जानकारी लेने के लिए, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए।
और बाद के जो धर्म सूत्राज हुए, स्मृतिज हुई, जैसे सबसे फेमस जिसका बहुत बार आपने नाम सुना होगा, मानव धर्म शास्त्रा, जिसको जनरली मनुस्मृति भी कहा जाता है, वो भी इस पीरियड में, मतलब 200 बीसी से लेके 200 सीई के बीच में ही लिखी गई। इसके अलावा यज्ञवल्क्य स्मृति जो कि 100 सीई से लेके 300 सीई के बीच में लिखी गई, ये चाहे मानव धर्मशास्त्र हो जिसको मनुस्मृति कहा जाता है या यज्ञवल्क्य स्मृति हो, ये दोनों ही ब्राह्मणिकल डिस्कोर्सेस को उस वक्त के रिफ्लेक्ट करते हैं और उस वक्त की क्या सोसाइटी रही होगी उसके बारे में बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करते हैं। अब कोई भी टेक्सचुअल सोर्स हो, एक तरीका तो यह है कि सबसे पहले हम उसे स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन लें, क्या-क्या हिस्टोरिकली सिग्निफिकेंट स्टेटमेंट्स हैं वो लें और बाकी जो नॉइज है उसको थोड़ा सा हटा दें, कल्चरल बायस को थोड़ा फिल्टर आउट करने की कोशिश करें। साथ ही साथ एक और अप्रोच हो सकता है इन सारे सोर्सेस को देखने का कि जो टेक्स्ट है अलग-अलग चीजों में उसको कंप्लीटनेस में देखें, क्या उसके ऑथर की इंटेंट रही होगी, क्या वो कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप रहा होगा शब्दों में, वर्ड्स में, और क्या उस वक्त का हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट या सेटिंग रही होगी। और इन सबको अगर आप एक साथ पिरो पाएंगे तभी किसी भी पर्टिकुलर पीरियड की हिस्ट्री को, उस वक्त के लोगों को, रिलीजन को, लाइफ को, पॉलिटिक्स को, स्ट्रक्चर्स को, ट्रेड को, कॉमर्स को आप बेहतर तरीके से जान पाएंगे, बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। जैसे कि पैट्रिक ओलिवेल्स की जो रिसेंट स्टडी है किस पर, मानव धर्मशास्त्र या जिसको मनुस्मृति भी कहा जाता है, उसमें आर्ग्यू किया है कि बड़ी ही यूनिक स्ट्रक्चर की ये टेक्स्ट है। और ऐसा लगता है कि शायद जो ओरिजिनल वर्क हो, मतलब पहली बार जब इसको लिखा गया हो, ये रफली सेकंड या थर्ड सेंचुरी के बीच में लिखा गया हो और मोस्ट लाइकली एक किसी सिंगल व्यक्ति, सिंगल ऑथर ने इसको लिखा हो, जो हो सकता है एक बहुत जानकार, एक लर्नेड ब्राह्मण उस वक्त रहे हों। यह भी कहा जाता है कि अगर एक सिंगल लर्नेड ब्राह्मण नहीं हो तो यह डेफिनेट है कि जिसने भी इसको लिखा वो बड़ा ही छोटा स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल रहा होगा जो मोस्ट लाइकली नॉर्थ इंडिया से बिलोंग उस वक्त करते होंगे। इनका यह भी कहना है कि मनुस्मृति या मानव धर्मशास्त्र का एम असली में जो ब्राह्मणिकल प्रिविलेजेस हैं उनको डिफेंड करना दिखाई देता है। और ऐसा लगता है कि मैसेज कुछ ऐसा रहा कि इस मानव धर्मशास्त्र या मनुस्मृति के थ्रू उस वक्त के ब्राह्मण्स ने या ऑथर्स ने जो किंग्स और ब्राह्मण्स के बीच में एक स्ट्रॉन्ग अलायंस हुआ करती थी उसको रीस्टैब्लिश करने की, उसको रीकिंडल करने की कोशिश की हो। और एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट यह भी है कि ये 200 BCE से 300 CE का समय ही था कि पहली बार हमें संस्कृत ड्रामा का राइज या बिगिनिंग होती हुई दिखाई देती है। जैसे कि अश्वघोष की सरीपुत्र प्रकरणा जो एक्चुअली मौदगल्या और सरीपुत्र बुद्धा ने जिसको कन्वर्ट किया, उनके कन्वर्जन या उनके जो ओल्डेस्ट सर्वाइविंग टेक्स्ट हैं उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। इसके अलावा अश्वघोष और दो इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट टेक्स्ट के ऑथर भी उस वक्त जाने गए हैं। सबसे पहली टेक्स्ट बुक है सौंदर्यनंदा और दूसरी बहुत ही फेमस बुद्ध चरिता। बुद्ध चरिता लॉर्ड बुद्धा, भगवान बुद्धा की हिगियोग्राफी है। हिगियोग्राफी मतलब उनकी ऑटोबायोग्राफी, लेकिन जो कोर सब्जेक्ट है उसके लॉर्ड बुद्धा, उनके लिए कुछ ज्यादा ही रेफरेंस जो रिफ्लेक्ट करती हों। इस वक्त साइंटिफिक ट्रीटाइजेस के बारे में बहुत ज्यादा चीजें हमें नहीं दिखाई देती, लेकिन जो एक्सेप्शनल मेडिकल वर्क हैं चरक के और सुश्रुत के, वो भी इस वक्त ही लिखे हुए दिखाई देते हैं। लेकिन बाद के जो टेक्स्ट हैं उसमें कई सारी इंपॉर्टेंट हमें बुक्स या उस वक्त के जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि एस्ट्रोनॉमी हो, मैथमेटिक्स हो, मेडिसिन हो, उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, दिखाई पड़ती है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इस पर्टिकुलर पीरियड का, वो है Sangam poetry. Sangam poetry Tamil language की सबसे पुरानी ओल्डेस्ट सर्वाइविंग लिटरेचर कही जा सकती है और इस वजह से इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्टर माना जाता है पूरे अवेलेबल लिटरेरी सोर्सेस में। इसके अलावा जैसे शुरुआती लेक्चर्स में हमने आपको डिटेल में समझाया कि जो टर्म है, वर्ड है संगम लिटरेचर, ये जो तीन लिटरेरी एकेडमीज हैं उसके लेटर ट्रेडिशन को रिफ्लेक्ट करता है। हिस्टोरिसिटी के बारे में अभी भी डिबेट है, लेकिन इसके बावजूद इसमें कोई दो राय नहीं है कि संगम लिटरेचर सबसे पुराने सर्वाइविंग लिटरेचर ट्रेडिशन में से इंडियन सब कॉन्टिनेंट के माना जाता है। और अगर आप मोटे-मोटे तौर पे बात करें तो जो संगम लिटरेचर का कॉर्पस है, इसमें जो आठ एंथोलॉजीज या पोएम्स हैं एटुटोकाई की, उसमें से छह इसमें इंक्लूड हैं। इसके अलावा जो टेन पटूज हैं या सॉन्ग्स हैं पटापट्टू के, उसमें से नौ इसमें इंक्लूडेड हैं। इसके अलावा तोलक्कियम की जो पहली दो बुक्स हैं उसके जो अर्लीस्ट शुरुआती पार्ट हैं वो भी संगम कॉर्पस का पार्ट बनते हैं। और जो ये पोएम्स रही मेनली दो टाइप की रही, अकम, अकम का मतलब लव पोएम्स, और पुरम, पुरम का मतलब हीरोइक पोएम्स जो वॉर या हीरोइज्म को रिफ्लेक्ट करते हैं। जो उस वक्त के पोएट्स रहे उनका सोशल बैकग्राउंड ऐसा लगता है बहुत डाइवर्स हो, और इस वजह से उनकी पोएम्स में भी अलग-अलग तरीके की वैरायटी हमें दिखाई देती है। कई बार जो सॉन्ग्स हैं जनरली बहुत हम्बल, जैसे कि बार्ड्स और ड्रमर्स हैं उस वक्त के अर्लियर टाइम से उनके थॉट प्रोसेस को रिफ्लेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं। बहुत ही रिच एवोकेटिव सोर्सेज हैं उस वक्त की जो सोसाइटी है, खास तौर से तमिलकम, तमिलकम का मतलब है तमिल लैंड, थर्ड सेंचुरी बीसी से लेके थर्ड सेंचुरी सी के बीच में क्या सोसाइटल वैल्यूज होंगी, कैसी सोसाइटी होगी, उसके बारे में बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलती है हमें संगम लिटरेचर्स के।
एक next important source of information इस पूरे पीरियड के लिए वो है ग्रेको रोमन टेक्स्ट, जिनको क्लासिकल अकाउंट्स भी कहा जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल सोर्स है इस 500 साल के पीरियड, मतलब 200 बीसी से लेके 300 सीई के बीच में। और कई सारे ग्रेको रोमन जो ऑथर्स रहे, चाहे एरियन हुए, स्ट्रैबो हुए, प्लिनी हुए, एल्डर हुए, इनकी जो लिखावट है या इनकी जो अलग-अलग टेक्स्ट बुक हैं, रेफरेंसेस हैं, उससे भी हमें इंडियन सब कॉन्टिनेंट की सोसाइटी के बारे में, ट्रेड के बारे में, पॉलिटी के बारे में, अलग-अलग सिस्टम्स के बारे में, रिलीजन के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। और सिर्फ ग्रेको रोमन ही नहीं, लेकिन इजिप्शियन ग्रीक सोर्स जैसे कि पेरिप्लस मैसी इथ्रियाई, इनके भी जो ऑथर हैं, ये किस तरीके से इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ट्रेड इवॉल्व हुआ, क्योंकि इन्होंने खुद ने रेड सी से ट्रेवल किया इंडिया में, इन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बुक लिखी उनके एक्सपीरियंसेस के बारे में, उनके ऑब्जर्वेशंस के बारे में। तो ये जो डिटेल्स हैं पेरिप्लस मैरिस एथ्रियाई, ये हिस्ट्री ऑफ ट्रेड के बारे में इन those 500 years या इन 500 साल के बीच में उसके बारे में इंपॉर्टेंट इंसाइट्स हमें प्रोवाइड करते हैं। और सिर्फ ग्रीको रोमन या इजिप्शियन ग्रीक ही नहीं, या सिर्फ इंडियन ही नहीं, इवन जो चाइनीज टेक्स्ट हैं जैसे कि शीन है शू या हो हन शू, ये भी हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, खासतौर से सेंट्रल एशिया से जो माइग्रेशन उस वक्त रहा होगा लोगों का, और उनका डायरेक्ट इंपैक्ट होगा खासतौर से नॉर्थ इंडिया की जो पॉलिटिकल सिचुएशन होगी, पॉलिटी होगी, उसके ऊपर। एक और बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स, और वो है आर्कियोलॉजी। आर्कियोलॉजी अलग-अलग टाइप के सेटलमेंट पैटर्न्स हैं, किस-किस टाइप के क्राफ्ट्स हैं, कैसा ट्रेड रहा, इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हमेशा प्रोवाइड करते हैं। जो अर्बन सेंटर्स हैं, अर्बन साइट्स हैं, उनकी डिटेल जनरली बहुत ज्यादा अवेलेबल नहीं है, लेकिन इतनी इंफॉर्मेशन अब I think available हो चुकी है कि जो अर्बन साइट्स हैं, अर्बन सेंटर्स हैं, उनका ब्रॉड मोटे-मोटे तौर पे क्या प्रोफाइल होगा, क्या सेटअप होगा, क्या सिस्टम्स होंगे, वो ऐसा लगता है कि काफी हद तक हम समझ पाए हैं। जैसे अगर आप नॉर्थ इंडिया में देखें तो लेट एनबीपीडब्ल्यू या नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश वेयर या पोस्ट एनबीपीडब्ल्यू लेवल्स हैं, significant expansion of the urban centres को इंडिकेट करते हैं। मतलब अर्बन सेंटर्स, शहरी क्षेत्र अब बहुत ज्यादा बढ़ते हुए दिखाई देते हैं। और अगर आर्कियोलॉजिकल लिटरेचर की बात करें तो जो कल्चरल लेवल्स हैं इन सेंचुरीज के, इनको क्या कहा जाता है? शुंगा कुषाना, क्योंकि दो इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज रही जिन्होंने इस पीरियड में काफी ब्रॉडली रूल किया।
जो सेटलमेंट्स हैं ऐसा लगता है जनरली फोर्टिफाइड हैं, मतलब किलेबंदी हैं। इसके अलावा प्लानिंग का एलिमेंट दिखाई देता है और बर्न्ड ब्रिक्स मतलब पकी हुई ईंटों का बहुत यूज इस वक्त दिखाई देता है। जो पॉटरी है उसमें wheel turn redware, medium fabric दिखाई देता है। इसके अलावा जो व्हील मेड पॉटरी है वो स्टैम्प्ड है और इंसाइज डिजाइन, उसके ऊपर डिजाइन इंसाइज की बनाई हूं, ये भी हमें दिखाई देता है। कई तरह की पॉटरी, कई तरह की शेप्स, जैसे कि बाउल्स हैं जिनके फ्लेयर्ड और इनकर्व्ड रिम्स हैं, या बटन नॉब्ड लिड्स हैं, बेसिन्स हैं, स्पाउट्स हैं। इसके अलावा लॉन्ग नेक स्प्रिंकलर्स हैं, मिनिएचर वर्सेस हैं, ये भी हमें दिखाई देते हैं। इसके अलावा आर्टिफैक्ट्स, कॉइन्स, सील्स, टेराकोटास, अलग-अलग तरह की रेंज, अलग-अलग तरह की वर्कमैनशिप इस पीरियड के दौरान हमें दिखाई देती है। जो कॉइन्स हैं वो एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, खासतौर से आर्कियोलॉजिकल स्ट्रेटा को डेट करने के रेफरेंस में हमें इस वक्त मिलते हैं। अगर आप डेक्कन और साउथ इंडिया की बात करें तो जो साइट्स हैं क्लियरली ट्रांजिशन हमें दिखाई देती हैं लेटर मेगालिथिक फेज से अब अर्बनाइजेशन की तरफ, अब शहरीकरण की तरफ, अर्ली हिस्टोरिकल फेज की तरफ। वहीं दूसरी तरफ कई सारे अर्बन सेटलमेंट्स ऐसे भी दिखते हैं जो ना ही तो नियोलिथिक चाल्कोलिथिक एज को रेफरेंस करते हैं, ना ही मेगालिथिक एंटीसीडेंट्स को रिफ्लेक्ट करते हैं। कंपैरेटिवली कम इंफॉर्मेशन है, तो कई बार ऐसे भी सेटलमेंट्स मिलते हैं जो अर्बन की बजाय रूरल सेटलमेंट्स को ज्यादा रिप्रेजेंट करते हों। आर्कियोलॉजी हमेशा से मटीरियल कल्चर के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमें देती है। इस वजह से किस तरह की रिलीजियस प्रैक्टिसेस रही होंगी, कैसे इंस्टीट्यूशंस होंगे, कैसे वर्शिप होती होगी, ये आर्कियोलॉजी के साथ-साथ बाकी सोर्सेस के साथ जो इंफॉर्मेशन हमें मिलती है उससे क्लब करके अगर आप देखेंगे तो आपके माइंड में एक होलिस्टिक पिक्चर उस वक्त की बन पाएगी। और अगर आप ये पीरियड देखेंगे 200 बीसी से लेकर 300 सीई का, अलग-अलग टाइप की रेंज, अलग-अलग टाइप के इंस्क्रिप्शंस बहुत लार्ज नंबर में एक्सपोनेंशियल राइज के साथ, ड्रामेटिक इंक्रीज के साथ इस पीरियड में दिखाई देते हैं। जैसे नॉर्थ इंडिया में जो रॉयल इंस्क्रिप्शंस हैं, रॉयल इंस्क्रिप्शंस का मतलब है जो किंग या राजा या एम्परर उस वक्त लिखवाते होंगे, वो क्लियरली अब प्राकृत के बजाय संस्कृत में लिखे हुए दिखाई देते हैं। जो ये पीरियड है 200 बीसी से 300 सीई का, ये प्राकृत लैंग्वेज से अब संस्कृत लैंग्वेज की तरफ, संस्कृत ड्रामा हो या संस्कृत इंस्क्रिप्शंस हो, उनके ट्रांजिशन को रिफ्लेक्ट करता हुआ दिखाई देता है। अगर आप साउथ में चले जाएंगे तो यही वो पीरियड है जिसमें सबसे पहले पुराने अर्लीएस्ट तमिल इंस्क्रिप्शन पहली बार दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। और जो इंस्क्रिप्शंस हैं ये सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग पार्ट्स में थाउजेंड्स, हजारों की संख्या में, जिसमें रॉयल इंस्क्रिप्शंस हैं, जिसमें डायनेस्टिक हिस्ट्री भी दिखाई देती है कि किस किंग के बाद कौन आया, कौन किसका बेटा था, कौन राजा बना, कब से कब तक उनका एम्पायर रहा, कब उनके एम्पायर का डिके हुआ, डिक्लाइन हुआ, ये इंफॉर्मेशन भी इंस्क्रिप्शन से हमें मिलती है।
और डायनेस्टिक हिस्ट्री को रिफ्लेक्ट करने वाले रॉयल इंस्क्रिप्शंस, मतलब जो राजा लिखवाते होंगे, उससे कहीं ज्यादा इंस्क्रिप्शंस हमें मिलते हैं ऑर्डिनरी लोगों के, मैन एंड विमेन के, अलग-अलग डाइवर्स सोशल बैकग्राउंड्स के, जो हमें डोनेशंस उन्होंने कहा दिए, कहां कहां उन्होंने ट्रैवल किया, क्या-क्या उन्होंने ऑब्जर्व किया, उसके बारे में बड़ी यूजफुल इंसाइट प्रोवाइड करते हैं। और ये जो इंस्क्रिप्शंस हैं, चाहे रॉयल इंस्क्रिप्शंस हो जो डायनेस्टिक हिस्ट्री के बारे में बताएं, या ऑर्डिनरी मैन एंड विमेन से रिलेटेड इंस्क्रिप्शंस हो, बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देते हैं सोशल हिस्ट्री के बारे में, पेट्रोनेज के बारे में, रिलीजियस हिस्ट्री के बारे में। इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट जो एलिमेंट्स रहे होंगे उस वक्त की सोसाइटी के बारे में, पॉलिटी के बारे में, इकोनॉमी के बारे में, इन सभी चीजों के बारे में बहुत ही वैल्यूएबल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। और अगर कई सारी एंशिएंट टेक्स्ट को अगर आप देखें, ये सारी जो इंफॉर्मेशन है ये हमें सोशो रिलीजियस एलिट्स के बारे में बहुत सारी यूजफुल इंसाइट्स भी प्रोवाइड करते हैं। क्या एक्चुअल प्रैक्टिसेस रही होंगी, लोग क्या सोचते होंगे, क्या करते होंगे, क्या सिस्टम्स उन्होंने डेवलप किए होंगे, ट्रेड कैसे करते होंगे, रिलीजन कैसे प्रैक्टिस करते होंगे, ये सब चीजें हमें समझने में मदद करते हैं। कॉइनेज हो, आर्कियोलॉजी हो, डिफरेंट रिलीजियस टेक्स्ट हो, इसके अलावा इंस्क्रिप्शंस हो या और भी मल्टीपल सोर्सेस। स्टेट पॉलिटी मतलब स्टेट का एवोल्यूशन होता हुआ दिखाई देता है, उसका एक्सपेंशन होता हुआ दिखाई देता है, अर्बन सेंटर्स का स्प्रेड हमें होता हुआ दिखाई देता है, ट्रेड का बढ़ना होता हुआ दिखाई देता है, और ये सारी चीजें रिफ्लेक्ट करती हैं मनी के प्रोमिनेंस में। मनी अब एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन गया और मनी को आर्टिकुलेट करने के लिए कॉइनेज अब बहुत ज्यादा यूज में आता हुआ दिखाई देता है। जैसे जो इंडो ग्रीक्स रहे, उन्होंने बायलिंगुअल मतलब दो लैंग्वेज में और बाई स्क्रिप्ट मतलब दो स्क्रिप्ट में अलग-अलग तरह के डाइस्ट्रा कॉइन्स को इंट्रोड्यूस किया। और ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा जो इंफॉर्मेशन है हमारी, खासतौर से इंडो ग्रीक्स किंग्स के बारे में, वो ज्यादातर इंफॉर्मेशन उनके द्वारा जो ये इशू या पब्लिश्ड कॉइनेज है उसी से हमें मिलती है। जैसे इंडो ग्रीक्स ने die struck coins bilingual and bi script legends के साथ इशू किए, सिमिलरली जो कुशानास थे, कुशान किंग्स थे, उन्होंने लार्ज क्वांटिटीज में, भारी संख्या में गोल्ड या सोने के कॉइन्स को उस वक्त मिंट किया। कुछ उन्होंने कॉपर कॉइन्स को भी मिंट किया, लेकिन ज्यादा जो कॉइन्स उन्होंने मिंट किए कुशानास ने वो गोल्ड कॉइन्स किए और लोअर डिनोमिनेशनल वैल्यूज के, मतलब कम जिनकी कीमत हो, उसके कुछ कॉपर कॉइन्स भी कुशाना किंग्स के देखे जाते हैं। अगर आप साउथ में चले जाएंगे तो जो सतवाहन किंग्स रहे उन्होंने सिल्वर के, कॉपर के, लेड के, पोटिन के, इन सभी डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स के उस वक्त कॉइन्स इशू किए। इसके अलावा पेनिनसुलर इंडिया में बहुत बड़ा इनफ्लो देखा जाता है गोल्ड कॉइन्स का, और स्पेसिफिकली रोमन गोल्ड कॉइन्स का। मतलब रोम के साथ पेनिनसुलर इंडिया का जो ट्रेड रहा, हम अपनी चीज एक्सपोर्ट करते थे, स्पाइसेस हो सकता है, टेक्सटाइल हो सकता है, ग्लासवेयर हो सकता है, उसके बदले में रोम से हमें काफी संख्या में गोल्ड कॉइन्स उस वक्त मिलते थे। तो ये भी एक क्लियर रिप्रेजेंटेशन है कि इंडो रोमन जो ट्रेड इंटरेक्शंस थे इस पीरियड में अपने पीक पे हमें पहुंचते हुए दिखाई देते हैं। ऐसा ही नहीं कि जो रोमन गोल्ड कॉइन्स हैं वो सारे हमें यूरोप या रोम से आते हुए दिखाई देते हैं, कुछ हमें रेफरेंसेस मिले हैं जिसमें लोकली भी जो रोमन गोल्ड कॉइन्स थे उनको इमिटेट या उनकी नकल करने की कोशिश करते हुए कुछ कॉइन्स हमें दिखाई देते हैं। और कई सारे पंच मार्क्ड कॉइन्स, मतलब जिसको आप पंच करके उसके ऊपर जो आपको बनाना है बना सकते हैं, ये हमें फार साउथ में भी दिखाई देते हैं। और ये हमें डायनेस्टिक इश्यूज, मतलब किसी पर्टिकुलर डायनेस्टी ने अपनी किंगशिप को, अपने रिलीजन को या अपनी पॉलिटिकल हिस्ट्री को रिफ्लेक्ट करने के लिए इशू किए हों, ऐसे कॉइन्स भी हमें दिखाई देते हैं। और ऐसे डायनेस्टिक इश्यूज में हो सकता है एक तरफ किंग की पिक्चर हो, नाम हो, दूसरी तरफ किसी रिलीजियस या उनके मोटिव्स की पिक्चर हमें दिखाई दे। कई सारे जो डायनेस्टिक इश्यूज हैं उसमें लेजेंड्स भी दिखाई देते हैं, कई में पोर्ट्रेट्स हैं, जैसे चाहे वो चोलास के कॉइनेज हो, चेरास के कॉइनेज हो या पांड्या किंग्स के कॉइनेज हो। कई सारे इंटरेस्टिंग कॉइन्स खासतौर से कॉपर और ब्रॉन्ज के बने हुए दिखाई देते हैं। उस वक्त की जो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस रहे, हिस्ट्री रहे, उसके बारे में मेजर इंसाइट्स प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा ये जो कॉपर और ब्रॉन्ज के कॉइन्स खासतौर से इशू किए गए, ये जनरली नॉन मोनार्कियल स्टेट्स, मतलब जहां पे शायद एक सिंगल राजा ना हो, उन्होंने इशू किए, जैसे कि अर्जुनियानास, जैसे कि उदयकास, जैसे कि मालवा, जैसे कि युदिवास। इसके अलावा कई सारे सिटी कॉइन्स भी इशू हुए, और सिटी कॉइन्स का मतलब है कि उस वक्त कि शहरों की जो अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन होगी सिटीज की, उनको रिफ्लेक्ट करते हुए ये कॉइन्स, जैसे कि त्रिपुरी में, उज्जैनी में, कौशाम्बी में, विदिशा में, इसके अलावा महिष्मती में, इसके अलावा एरिंकाना में, वाराणसी में, तक्षशिला में, कई तरह के सिटी कॉइन्स भी इस पीरियड को रिफ्लेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं। कुछ हैंडफुल कम हमें निगम कॉइन्स भी मिलते हैं या निगमा कॉइन्स भी मिलते हैं, और ये मर्चेंट गिल्ड्स, इसका मतलब उस वक्त ट्रेड यूनियंस या ट्रेडर्स की जो गिल्ड्स रही होंगी उनकी पावर को, प्रोमिनेंस को, अथॉरिटी को रिफ्लेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं। तो दोस्तों ये रहा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन आज के लेक्चर का। अब हम मूव करेंगे उस वक्त की जो पहली मेजर डायनेस्टी रही या पहली मेजर डायनेस्टिक पॉलिटिकल हिस्ट्री रही, वो रिफ्लेक्ट होती है उस वक्त शुंगास से। तो सबसे पहला क्वेश्चन या प्रश्न यह उठता है कि शुंगास एक्चुअली थे कौन?
अगर आप हर्षचरिता की बात माने तो पुष्यमित्र शुंगा, जो उस वक्त मौर्यन एम्पायर, मौर्यन आर्मी के कमांडर इन चीफ हुआ करते थे, उन्होंने जो लास्ट मौर्य किंग थे बृहद्रथ, और बृहद्रथ जब मौर्यन आर्मी का इंस्पेक्शन कर रहे थे, ट्रुप्स को इंस्पेक्ट कर रहे थे, तो उस वक्त पुष्यमित्र शुंगा जो कि कमांडर इन चीफ रहे मौर्यन आर्मी के, उन्होंने उनको वहां पर असैसिनेट किया। इसका मतलब मौर्यन एम्पायर का अंत या एंड आप कह सकते हैं, तो वो रहा पुष्यमित्र शुंगा के हाथों, जो खुद उस वक्त मौर्यन आर्मी के कमांडर इन चीफ थे। ये जो कू हुआ, इस कू ने ही मौर्यन रूल को खत्म किया 187, 187 बीसी में। अगर आप पुराणास की बात माने या पुराणस की बात माने तो उनके अनुसार पुष्यमित्र शुंगा फैमिली को बिलोंग करते थे। इसके अलावा कई सारे रेफरेंसेस हमें वैदिक टेक्स्ट में शुंगा टीचर्स के बारे में मिलते हैं। इसके अलावा जो बृहदारण्यक उपनिषद है, ये भी एक टीचर रहे उस वक्त जिनका नाम है शौंगीपुत्रा, उसके बारे में मेंशन करते हुए दिखाई देते हैं। पनिनी शुंगास को कनेक्ट करते हैं ब्राह्मण भारद्वाज गोत्र के साथ, और कालिदास की मालवा की अग्निमित्रा डिस्क्राइब करती है अग्निमित्रा को, जो कि पुष्यमित्र के सन थे, बेटे थे और बिलोंग करते थे बम्बिका कुल को या फैमिली लीनिएज को और कश्यप गोत्र को। हो सकता है पनिनी कहते हैं कि ब्राह्मण भारद्वाज गोत्र को बिलोंग करते थे शुंगा या पुष्यमित्र शुंगा, वहीं कालिदास कहते हैं कि शायद वो कश्यप गोत्र को बिलोंग करते हों। डिटेल्स में डिफरेंस हो सकता है, लेकिन यह क्लियर है कि सारे के सारे सोर्सेस इंडिकेट करते हैं कि शुंगास हो ना हो ब्राह्मण ही उस वक्त थे। पुष्यमित्र का अगर आप एम्पायर देखें तो मौर्यन जो एम्पायर रहा, जो बहुत बड़ा एम्पायर रहा, पहली बार सच में सब कॉन्टिनेंटल लेवल का एम्पायर रहा, उसके सिर्फ कुछ पार्ट पे ही रूल करता हुआ दिखाई देता है। और पुष्यमित्र शुंगा या शुंगा डायनेस्टी का जो रूल रहा, इसमें पाटलिपुत्र जो अभी भी कैपिटल रही, पाटलिपुत्र से लेके अयोध्या से लेके विदिशा, खासतौर से इस रीजन में ही इनका एम्पायर वर्चस्व उस वक्त दिखाई देता है। अगर आप दिव्यदान की बात माने या तारनाथ का काउंट आप माने तो उसके हिसाब से इसमें अयोध्या, विदिशा और पाटलिपुत्र के अलावा जालंधर और शकाला जो पंजाब में पड़ते हैं वो भी इंक्लूड हुआ करते थे।
पुष्यमित्र ने रूल करने के लिए कई सारे अपने वाइसरॉयज, सेनापति एटसेट्रा उनको भी अलग अलग पार्ट्स में स्थापित किया। और अगर आप कालिदास की मालवकिनी मित्रा की बात माने, अग्निमित्र देखा जाए तो विदिशा के इनके जो वाइसरॉय हुआ करते थे उनको ही रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं। ये जो कालिदास का ड्रामा जिसको हम मालवक अग्निमित्र के नाम से जानते हैं, ये पुष्यमित्र और यज्ञसेन के बीच में जो मेजर कंफ्लिक्ट वॉर रहा उसको भी रिप्रेजेंट मेंशन करते हुए दिखाई देते हैं। और यज्ञसेन विदर्भा या जो ईस्टर्न महाराष्ट्र एरिया है उसके किंग हुआ करते थे। फाइनली पुष्यमित्र शुंगा ने यज्ञसेन को हराया और उस एरिया ईस्टर्न महाराष्ट्र को या विदर्भा को भी अपने राज्य में मिला लिया। और शुंगाज ने सिर्फ इंडियन रूलर्स के साथ ही नहीं लेकिन बैक्ट्रियन ग्रीस के साथ भी कई सारे वॉर्स लड़े, कई सारे क्लैशेस हुए। जैसे एक इंपॉर्टेंट इवेंट जो हमें मिलता है पतंजलि के अकाउंट्स में, और पतंजलि कौन थे उस वक्त? एक मेजर संस्कृत ग्रामेरियन जो कि सेकंड सेंचुरी बीसी को रिप्रेजेंट करते थे। वो रेफर करते हैं कि यवन या यवनास जब साकेत, साकेत एक एरिया है जो अयोध्या या फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, उसको रिप्रेजेंट करते हैं, वहां तक जब यवंस आ गए। इसके अलावा सिर्फ अयोध्या ही नहीं लेकिन राजस्थान का जो चित्तौड़गढ़ है जिसको मध्यमिका कहा जाता है, वहां तक जब यवन पहुंच गए तो शुंगास की इन बैक्ट्रियन ग्रीस के साथ जिनको यवन कहा जाता है, और अगर सही मायने में आप देखें तो उस वक्त यवन उन सभी के लिए एक जनरल टर्म यूज की जाती थी जो भी फॉरेनर्स होते थे, खासतौर से वेस्टर्न फॉरेनर्स इंक्लूडिंग ग्रीक्स जो आते थे इंडिया में अटैक करते थे या ट्रेड करते थे, उन सभी को यवन कहा जाता था। जब उन्होंने अटैक किया तो शुंगा डायनेस्टी की उनके साथ भी क्लैशेस हुए, उनके साथ भी फाइट्स हुई। इसके अलावा पतंजलि के अकाउंट्स में हमें कई सारे जो सेक्रीफाइसेस हैं, बलि दी जाती थी पुष्यमित्रा के लिए, उनका भी मेंशन वर्णन होता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा कालिदास के द्वारा जो लिखित ड्रामा है मालवाग्नि मित्रा, ये नरेट करते हैं एक इंटरेस्टिंग स्टोरी। ये एक मिलिट्री एनकाउंटर के बारे में बताते हैं जो कि प्रिंस वासुमित्रा है, अग्निमित्रा के सन, और यवन आर्मी सिंधु के किनारे, सिंधु नदी के बैंक्स पे ये जो कंफ्लिक्ट होती है, लड़ाई होती है, इसको भी हमें कालिदास की मालवा के अग्निमित्रा में आर्टिकुलेट होता हुआ दिखाई देता है। ये जो कंफ्लिक्ट हुई, ऐसा लगता है तब हुई जब पुष्यमित्र शुंगा ने अश्वमेघ यज्ञ ऑर्गेनाइज किया और जो उनका घोड़ा था उसको यवंस ने पकड़ लिया। और ये जो यंग प्रिंस रहे, इनके वाइस रॉय जिसका नाम है अग्निमित्रा, इन्होंने अपनी आर्मी के साथ यवनों का मुकाबला किया। फाइनली उन्होंने यवंस को हराया और उसके बाद उस घोड़े को वापस सेफली घर पर लेकर आए।
अब इस वक्त की जो लड़ाई रही इसमें एक्चुअली कौन लीडर रहे बैक्टीरियन ग्रीक आर्मी के, ये तो क्लियर नहीं है, लेकिन हिस्टोरियंस का यह कहना है मिनेंडर, डिमेट्रियस या यूक्रेटिस, इनमें से कोई ना कोई एक उस वक्त बैक्टीरियन ग्रीक आर्मी को लीड कर रहे होंगे। और ज्यादातर हिस्टोरियंस का मत है कि मोस्ट लाइकली ये डिमिट्रियस ही होंगे। अयोध्या का अगर स्टोन स्क्रिप्शन आप देखें किंग धना का, तो उसमें भी पुष्यमित्रा का रेफरेंस हमें मिलता है। इसके अलावा उसमें यह भी रेफरेंस मिलता है कि पुष्यमित्र शुंगा ने दो अश्वमेध यज्ञ उस वक्त परफॉर्म किए। दिव्यदान हमें कई सारी स्टोरीज देते हैं कि पुष्यमित्र शुंगा की क्या क्रुएलिटी रही, क्या उनकी एनिमोसिटी रही, क्यों वो बुद्धिज्म को शायद इतना पसंद नहीं करते होंगे, क्या-क्या वो एंटी बुद्धिज्म एक्टिविटीज उस वक्त शायद कैरी आउट करते होंगे, इसके बारे में कुछ रेफरेंसेस हमें दिव्यदान में मिलते हैं। और टोटल कितने शुंगा किंग्स रहे? टोटल 10 शुंगा किंग्स रहे जिन्होंने रफली 112 साल 112 इयर्स उस वक्त उन्होंने राज किया। और पुराणास की अगर आप बात माने तो जो लास्ट रूलर रहे शुंगा डायनेस्टी के, उनको देवभूमि भी कहा जाता है या देवभूति भी कहा जाता है। और जो हर्षचरित है ये एक नरेट करती है स्टोरी की कि किस तरीके से शुंगास के एक ब्राह्मण मिनिस्टर वासुदेव रहे जिन्होंने कंस्पायर किया शुंगा डायनेस्टी के अगेंस्ट, और शुंगा डायनेस्टी को हटाकर उन्होंने अपनी डायनेस्टी जिसका नाम है कानव डायनेस्टी उसको उस वक्त स्टैब्लिश किया। शुंगा डायनेस्टी ऐसा लगता है कि बाकी जगह तो शायद खत्म हो गई, लेकिन सेंट्रल इंडिया में फिर भी कुछ डिकेड्स तक लगातार चलती रही। और शुंगा डायनेस्टी को सेंट्रल इंडिया में रिप्लेस किसने किया? फाइनली जब सतवाहन्स का उदय हुआ, सतवाहन्स का राइज हुआ। और मगध में क्योंकि शुंगा डायनेस्टी को उन्हीं के ब्राह्मण मिनिस्टर वासुदेव ने उखाड़ फेंका, अपनी कानव डायनेस्टी को एस्टैब्लिश किया और कानव डायनेस्टी को मगध में रिप्लेस किया मित्राज ने रफली 30 बीसी के आसपास। इसका मतलब मगध जो एक्चुअली एपिसेंटर रहा शुंगा डायनेस्टी का, जिसमें अयोध्या आप मान लीजिए, विदिशा आप मान सकते हैं, फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट अयोध्या जो बस्ती या गोरखपुर के आसपास पड़ता है उसको आप मान सकते हैं, उस जगह कानव डायनेस्टी आई, साउथ में सतवाहन्स आए, और जो मित्राज हैं जिन्होंने कानव डायनेस्टी अयोध्या के आसपास उसको रिप्लेस किया, इनको फाइनली किसने उखाड़ फेंका? शाकाज ने। अब आप सोच रहे होंगे एक वर्ड हमने सुना, क्या वर्ड सुना? बैक्ट्रियन ग्रीक्स। क्या होते थे बैक्ट्रियन ग्रीक्स या बैक्ट्रिया क्या था? बैक्ट्रिया एक्चुअली एक एंशिएंट नेम है, पुराना नाम है, और ये उस ज्योग्राफिकल एरिया को रिप्रेजेंट करते हैं जो ऑक्सस रिवर और जो हिंदुकुश माउंटेन्स का नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, इसके बीच का जो पार्ट है इसको कहा जाता है बैक्ट्रिया। और ये जो मॉडर्न अफगानिस्तान है इसका जो नदर्न पार्ट है, मतलब इसका जो उत्तरी हिस्सा है आज के अफगानिस्तान के, उसको रिप्रेजेंट उस वक्त करता था। और जो ग्रीक्स थे बैक्ट्रिया के, ओरिजिनली सबॉर्डिनेट रूलर्स थे, सेट्रप्स थे। किसके? Seleucid empire of West Asia के। और थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास डियोडोटस वन ने सेल्यूसिड्स के अगेंस्ट रिवोल्ट किया, विद्रोह किया और उन्होंने खुद का बैक्ट्रियन ग्रीक किंगडम स्टैब्लिश किया नॉर्थ अफगानिस्तान, मतलब ऑक्सस रिवर के साउथ में और north west of Hindu Kush mountain के नॉर्थ में, इन दोनों एरियाज के बीच में। और बैक्ट्रियंस ने अपना कंट्रोल अलग-अलग एरियाज में स्टैब्लिश करना शुरू कर दिया। और सेकंड सेंचुरी बीसी तक इन्होंने हिंदुकुश माउंटेन को क्रॉस करके हिंदुकुश माउंटेन के साउथ में भी कॉन्क्वेस्ट को जारी रखा, अपने एम्पायर को एक्सपेंड किया। रफली 145 बीसी में फाइनली जो ओरिजिनल बैक्ट्रिया रीजन हुआ करता था, जो कि ऑक्सस रिवर के साउथ और हिंदुकुश माउंटेन्स के नॉर्थ वेस्ट के बीच में, वहां से तो अपना होल्ड खत्म कर लिया, लेकिन इंडियन सब कॉन्टिनेंट का जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट रहा वहां इनका राज उसके बाद भी कई डिकेड्स तक जारी रहा। और जो Bactrian Greeks north west India के ऊपर रूल करते थे सेकंड सेंचुरी बीसी से लेकर फर्स्ट सेंचुरी सीई तक, उनको कहा जाता है इंडो ग्रीक्स, इंडो बैक्ट्रियंस। मतलब बैक्ट्रियन ग्रीक्स जो बैक्ट्रियन एरिया से आते थे, लेकिन जिन्होंने सेकंड सेंचुरी बीसी से लेकर फर्स्ट सेंचुरी सीई तक नॉर्थ वेस्ट इंडिया पे रूल किया, उनको इंडो ग्रीक्स या इंडो बैक्ट्रियंस कहा जाता है। और तक्षशिला में जो साइट है सरकप की, उसको ऐसा कहा जाता है कि Indo Greek period Indo Greek Bactrians ने ऑक्यूपाई उस वक्त किया होगा। और ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, एविडेंस है कि इनके बाद जो शाका प्रतिहारण फेज स्टार्ट हुआ उसके बारे में इंफॉर्मेशन का। एक और साइट जो अमुदरिया और कोकचा रिवर जो अफगानिस्तान में पड़ती है, इनके कोफ्लुएंस में जहां दोनों मिलती हैं वहां मिलती है, जिसका नाम है अल्खनुम। और एक फ्रेंच आर्कियोलॉजिकल टीम ने 1965 से लेकर 78 में जो एक्सकवेशंस किए उसमें इस साइट को डिस्कवर किया। और ये हमें एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट ग्रेट सिटी के बारे में बताते हैं, जो ऐसा लगता है कि उस वक्त जो ये बैक्ट्रियन ग्रीक्स रहे होंगे इन्होंने एस्टैब्लिश किया रफली 280 बीसी के आसपास। और फाइनली इस इंपॉर्टेंट सिटी को डिस्ट्रॉय किया उस वक्त के ट्राइबल्स ने, नोमैडिक इन्वेडर्स ने रफली 145 बीसी के आसपास। और जो आर्किटेक्चर है सिटी का, जो आर्टिफैक्ट्स हैं सिटी के, क्लियरली जो ग्रीक या ग्रीक के जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर हैं, आर्टिफैक्ट्स हैं, उनसे बहुत सिमिलैरिटी कैरी करते हैं। इसके अलावा कई सारे जो इंडो ग्रीक रूलर्स रहे, क्या उनके नाम थे, कब से कब तक उन्होंने रूल किया, इस बारे में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन किस चीज से मिलती होगी? उस वक्त के सिक्कों से, कॉइन से। लेकिन क्या डिटेल्स रही, एग्जैक्टली कब से कब तक राज किया, क्या उनका पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस रहा, ज्योग्राफिकल कौन-कौन से एरियाज आते थे, क्या एग्जैक्ट सीक्वेंस थी, क्या क्रोनोलॉजी थी, पॉलिटिकल कंट्रोल का क्या एक्सटेंट था, ये इंफॉर्मेशन हो सकता है हमें बहुत ज्यादा डिटेल में उस वक्त ना मिले। और ये वो पीरियड रहा जब बहुत सारे राजा, बहुत सारे किंग एक छोटे से पीरियड में फटाफट बदलते चले गए। ऐसा भी हो सकता है कि इस पीरियड में कई सारे किंग्स एक साथ कॉन्करेंटली भी रूल करते हुए दिखाई दे। जैसे ओवरस्ट्रक कॉइन्स, ओवरस्ट्रक कॉइन्स का मतलब है कि अगर आप पहली बार राजा बने तो आपने अपने कॉइन्स बनवाए और दूसरा राजा हो सकता है उस बने हुए कॉइन के ऊपर, फ्रेश कॉइन के बजाय उस बने हुए कॉइन पे ही अपना भी स्टैंपिंग या उसके ऊपर ओवरस्ट्रक करें। तो यह भी हो सकता है कि शायद दूसरे राजा को पहला राजा पसंद ना हो, हॉस्टाइल रिलेशनशिप्स हो, उसको ये रिप्रेजेंट करता हो। यह भी हो सकता है कि दो रूलर्स ने एक साथ हो सकता है उस किंगडम को बांट के या एक साथ सक्सेशन उस वक्त किया हो, इस चीज को भी ओवरस्ट्रक कॉइन्स हो सकता है उस वक्त रिप्रेजेंट करें। इसके अलावा अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट Indo Greek Bactrian kings की बात करें, खासतौर से जिन्होंने हिंदू कुश माउंटेन और नॉर्थ वेस्ट इंडिया के बीच में उस वक्त रूल किया, तो वो हैं डिमिट्रियस वन, डिमिट्रियस टू, अपोलोडोटस, इसके अलावा पेंटालियन और अगाथकेलिस। और कई तरह की फ्यूड्स, लड़ाई उस वक्त के जो हाउसेस हुआ करते थे यूटेडेमस और यूक्रेटिस, इनके बीच में शुरू हुई जब डिमिट्रियस की मौत हो गई या डिमिट्रियस का राज खत्म हो गया। कई सारे किंग्स, अमेंटस, एंटिक्लेडस, आर्किबियस, हर्मेनियस, ये बिलोंग करते थे उस वक्त यूक्रेटिस का जो हाउस हुआ करता था उसको। और जो बेसनगर का पिलर इंस्क्रिप्शन है ये सजेस्ट करते हैं कि जो रूल रहा एंटिल्केडस का, ये एक्सटेंड करता था तक्षशिला तक। इसके अलावा उनके जो एम्बेसडर थे हेलियोडोरस, ये डिस्क्राइब करते हैं कि जो तक्षशिला है एक नेटिव सिटी उस वक्त रही इंडो ग्रीक्स की। एक इंपॉर्टेंट फीचर अगर आप कहें या एक इंपॉर्टेंट रूलर आप कहें इंडो ग्रीक रूलर्स के बीच में जो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट या फेमस कहे जा सकते हैं, उनका नाम है मिनेंडर। और इनको आइडेंटिफाई किया जाता है किंग मिलिंद या किंग मिलिंडा के साथ भी। इन्होंने कई सारे क्वेश्चंस पूछे उस वक्त जो मॉन्क थे, सेंट थे नागासेना से, खासतौर से बुद्धिज्म के बारे में, बुद्धिस्ट टेक्स्ट के बारे में। और उस बुद्धिस्ट टेक्स्ट का नाम है जिसमें कॉन्वर्सेशन कैप्चर्ड है, मिलिंद पन्हा। मिनेंडर का रूल ऐसा लगता है कि बैक्ट्रिया और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया दोनों के बीच में या दोनों तक उस वक्त शायद एक्सटेंड करता होगा। और कुछ फ्रेगमेंट्स हमें मिले हैं खरोष्ठी इंस्क्रिप्शन के, एक कैस्केट के ऊपर बजौर है जो north west frontier province Pakistan का वहां पे लाई करता है, और शायद लॉर्ड बुद्धा के रिलिक्स हों, स्तूपा के अंदर जो कैप्चर्ड हों, उसके बारे में भी हमें कुछ इंफॉर्मेशन वहां से देखने को मिलती है। वहां भी हमें रेफरेंस मिलता है एक किंग का जिसका नाम है मिनिंडर।
और ऐसा लगता है कि इनको ही जो इंडो ग्रीक रूलर रहे मिनेंडर या मिलिंद, इनके साथ आइडेंटिफाई किया जा सकता है। इसके अलावा प्लूटार्क हमें बताते हैं कि मिनेंडर की डेथ के बाद किंग की जो एशेज हैं या उनकी अस्थियाँ हैं वो किसके पास जाएँगी, उसको लेकर भी उस वक्त एक जंग छिड़ गई। पार्थियंस ने जब इंडो ग्रीक किंग हमियस को हराया, खासतौर से सेकंड सेंचुरी बीसी के लास्ट में, वो ऐसा लगता है कि बैक्ट्रिया में जो ग्रीक रूल था उसके एंड को इंडिकेट करता है। तो बैक्ट्रिया में तो ग्रीक्स का रूल खत्म हो गया, लेकिन जो सदर्न पार्ट्स रहे हिंदू कुश के साउथ में या दक्षिण में पार्ट्स रहे, उनमें अभी भी साथ ही साथ इंडियन सब कॉन्टिनेंट के जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स रहे उसमें भी इंडो ग्रीक रूल अगले कई डिकेड्स तक लगातार कैरी ऑन करता हुआ दिखाई देता है। और इस वक्त के जो रूलर्स रहे, इस फेज के जो रूलर्स रहे, उसमें क्वीन अगाथक्लिया, उनके बेटे स्ट्रैटो, ऐसा लगता है दोनों ने जॉइंट कॉइन्स इशू किए। तो यह भी हो सकता है कि अगाथक्लिया और उनके जो सन स्ट्रैटो हैं, इन्होंने एक साथ रूल किया हो। और ये जो क्वीन रही अगाथकोलिया, ये किंग मिनिंडर की कई सारी रानियों में से एक रानी उस वक्त हुआ करती थी। जो इंडो ग्रीक रूल है गंधारा रीजन के आसपास, ये खत्म होता है क्योंकि पार्थियंस और शाकाज ने आकर इंडो ग्रीक्स को वहाँ से उखाड़ फेंका। इनका जो कंट्रोल है झेलम के ईस्ट की तरफ, ये रफली फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास खत्म होता है। और ऐसा लगता है कि फर्स्ट सेंचुरी बीसी से लेके फर्स्ट सेंचुरी सीई तक सिर्फ बहुत वीक फॉर्म में ही इंडो ग्रीक रूल हमें दिखाई देता है। और इनकी जब डिफीट होती है, उस वक्त के जो क्षत्रप रूलर रहे राजुवुला, उनके हाथों एक बहुत बड़ा positive impact Indo Greek rule का आप कह सकते हैं कल्चरल लेवल पे वो रहा कि इस रूल की वजह से इंडिया में जो गंधारा स्कूल ऑफ आर्ट है उसका राइज होता है, उसका उदय होता है। क्या इंपॉर्टेंट फीचर्स रहे उसके बारे में अगले कुछ लेक्चर्स में आपसे डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारा पहला इंपॉर्टेंट सब टॉपिक, पहली इंपॉर्टेंट डायनेस्टी द शुंगा डायनेस्टी, जो मौर्यन एम्पायर के बाद खत्म होती है, उदय होती है, डिस्प्लेस होती है, बैक्ट्रियन रूल, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इंडियन जो रूलर्स रहे, क्षत्रप्स रहे, गंधारा स्कूल ऑफ आर्ट का कैसे उदय होता है, इस सबको समराइज करते हुए। अब दूसरा जो सब टॉपिक है वो है कि जो इंडो ग्रीक्स हैं इनके कॉइन्स के बारे में क्या सेलिएंट फीचर्स रहे, क्या वो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्या इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, उसके बारे में भी एक शॉर्ट डिस्कशन जरूरी है।
जो कॉइन्स हैं ग्रेको बैक्ट्रियंस के, ये जो नदर्न पार्ट है हिंदू कुश के, वहां पे सर्कुलेटेड होते दिखाई देते हैं। और ज्यादातर ये ग्रेको बैक्टीरियंस के जो कॉइन्स थे ये गोल्ड के, सिल्वर के, कॉपर के और निकल के बने हुए दिखाई देते हैं। ये फॉलो करते थे एटिक वेट स्टैंडर्ड और इसके ऊपर ग्रीक लेजेंड्स के फोटोज या पंच मार्क स्टैचूज भी हमें बनी हुई दिखाई देती हैं। जो कॉइन्स थे इसका ऑब्जर्व, ऑब्जर्व मतलब फ्रंट पार्ट जिसको आप कह सकते हैं, उस पर रॉयल पोर्ट्रेट्स मतलब किंग्स एटसेट्रा की फोटोज दिखाई देती हैं और रिवर्स पीछे की तरफ जो ग्रीक डीटीज थी उस वक्त की, ज्यूस, अपोलो, एथेना, उनके फोटोज हमें दिखाई देते हैं। कई बार उनके नाम, कई बार किंग्स के टाइटल, वो भी हमें इनके ऊपर बने हुए दिखाई या मार्क होते हुए दिखाई देते हैं। Indo Greek coins on the other hand, मतलब हिंदू कुश के नॉर्थ में तो ग्रीको बैक्ट्रियंस और हिंदू कुश के साउथ में इंडो ग्रीक कॉइन्स, दोनों में अलग अलग फर्क है। तो हिंदू कुश के नॉर्थ में जो ग्रीको बैक्ट्रियंस थे इसमें ग्रीक लेजेंड्स दिखाई देते हैं, वहीं हिंदू कुश के साउथ में और इंडिया के नॉर्थ वेस्ट रीजन तक, साउथ ऑफ हिंदू कुश से लेकर हमें गोल्ड के बजाय सिल्वर, कॉपर, जो कि सर्कल के बजाय ज्यादातर स्क्वायर शेप में ऐसे कॉइन्स हमें दिखाई देते हैं। ये बाइलिंगुअल इंस्क्रिप्शंस हैं, एक तरफ ग्रीक साथ ही साथ खरोष्टी और बहुत कम कभी कभार ब्रह्मी स्क्रिप्ट या लिपि भी हमें दिखाई देती है। और हिंदुकुश माउंटेन के नॉर्थ में जो ग्रीको बैक्ट्रियंस के कॉइन्स हुआ करते थे उसमें एटिक वेट स्टैंडर्ड यूज होता था, वहीं हिंदुकुश के साउथ में जो इंडो ग्रीक कॉइन्स हुआ करते थे इसमें इंडियन वेट स्टैंडर्ड्स को यूज किया जाता हुआ दिखाई देता है। और इसमें जो ऑब्जर्व है, फ्रंट पार्ट है, उसमें रॉयल पोर्ट्रेट्स दिखाई देते हैं, same as Greco Bactrian coins. Motifs जो हैं रिवर्स में पीछे वाले पार्ट में, इसमें ग्रीक इंस्पिरेशन के बजाय या ग्रीक डीटीज के बजाय इंडियन इंस्पायर्ड या इंडियन मोटिव्स, इंडियन डीटीज के फोटोज हमें दिखाई देते हैं। एक बड़ी इंटरेस्टिंग कॉइन सीरीज अगर आप देखेंगे वो है किंग अगाथोकल्स की, जो डिपेक्ट करते हैं भगवान समकृष्ण बलराम को फ्रंट में और वासुदेव कृष्णा भगवान को रिवर्स में बैक साइड में। ग्रीको बैक्ट्रियंस या इंडो ग्रीक जो कॉइन्स हैं जो अफगानिस्तान में हमें मिले हैं उसमें तीन मेजर फाइंड्स आप कह सकते हैं। एक मीर जाखज जो हमें मिलता है गार्डेज के पास में, एक बड़ा होर्ड, एक बड़ी खेप हमें मिलती है खिश टेपे जो कि कुंडूज के पास में, और एक बड़ा होर्ड हमें मिलता है अई खुनोम के पास में। जो मीर साकस होर्ड है रफली तेरह हजार कॉइन्स के आसपास यहां मिलते हैं, जिसमें से रफली 2757 Greco Bactrian and Indo Greek coins को रिफ्लेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं। जो बचे हुए कॉइन्स हैं, इंडियन बैंट बार हो, पंच मार्क कॉइन्स हो, इंडो सिंथियन हो, इंडो पार्थियन हो, कुशाना कॉइन्स यहां पर दिखाई देते हैं। जो कुंदुज होर्ड है इसमें रफली टोटल 627 सिल्वर कॉइन्स दिखाई देते हैं, जिसमें से 624 ग्रीको बैक्ट्रियन एंड सेल्यूसिड को रिप्रेजेंट करते हुए कॉइन्स मिलते हैं। कई सारे coins pre Seleucid, Seleucid, Greco Bactrians, Indo Greek, Indo punch mark coins और कुछ कुषाण कॉइन्स भी हमें मिलते हैं। इसके अलावा रिलेटिवली छोटा जो होर्ड हमें मिलता है अल-खनुम में, उसमें सिर्फ छह कॉइन्स हैं इंडो ग्रीक किंग अगाथकल्स और 677 इंडियन पंच मार्क कॉइन्स वहां पे दिखाई देते हैं। यह भी दिखाई देता है कि ऐसा लगता है कि जब सिटी को अबैंडन किया हो तो इन कॉइन्स को वहां पे बरी कर दिया हो। तो दोस्तों एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन, शॉर्ट इंट्रोडक्शन के साथ जो पहली मेजर डायनेस्टी रही इस पीरियड की, शुंगा डायनेस्टी, उसके बाद किस तरीके से ग्रीको रोमन हो, इंडो ग्रीक्स हो या बैक्ट्रियन ग्रीक्स हो, उन्होंने कैसे रूल किया, इन्वेजन्स किए, कैसे उनके कॉइनेज थे, क्या इंपॉर्टेंट फीचर्स थे, इसके डिस्कशन के बाद अब जो दूसरे इंपॉर्टेंट रूलर्स रहे इस ट्रांजिशन पीरियड के दौरान, जिनको कहा जाता है शाका पहलवाज या साइथोपार्थियंस, उनके बारे में एक शॉर्ट डिस्कशन हो जाए। उसके बाद हम मूव करेंगे another major dynasty called the Kushanas. Six century BC में जो शाकास थे ये बिलोंग करते थे सिथियन एथनिक स्टॉक, और सिथियन जनरली जो माउंटेनियस वॉरफेयर है, पहाड़ों में जो लड़ाई है, उसके लिए बड़े जाने जाते हैं। और ये उस वक्त रहा करते थे सिरडारिया या जैक्सट्रेस के जो प्लेन्स थे उनमें। थर्ड सेंचुरी बीसी में जब चाइनीज एम्पायर ने अपने आप को कंसोलिडेट करना शुरू किया उस वक्त के एम्परर किन she Huang ने, तो ऐसा लगता है कि जब उन्होंने अटैक करना शुरू किया खासतौर से सेंट्रल एशियन ट्राइबल्स के ऊपर, तो ट्राइबल्स उस वक्त जो रहे खासतौर से सेंट्रल एशिया के, उन्होंने अलग-अलग डायरेक्शंस में मूव करना शुरू किया, इंक्लूडिंग नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया। और इस पूरे पीरियड के दौरान खासतौर से सेकेंड सेंचुरी बीसी में जो ग्रेट यू ची ट्राइब था, उन्होंने डिस्प्लेस किया शाकास को, और शाकास जब चाइनीज डायनेस्टी ने डिस्प्लेस किए, अब उन्होंने अफगानिस्तान से होते हुए नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में मूव करना शुरू किया। जो एंशिएंट पार्थिया है वो खुरासन को करस्पॉन्ड करता है, साथ ही साथ उसके पास का एडजॉइनिंग जो एरिया है वो साउथ ईस्ट जो है कैस्पियन सी का, और पहले मेरी जब पोस्टिंग रही अजरबैजान बाकू में, जो कैस्पियन सी के पास है, इसके साउथ ईस्ट पार्ट को रिप्रेजेंट करता है, और इनको कहा जाता है पार्थियंस या पहलवास। जो टर्म है शाका पहलवास या साइथो पार्थियन, इसको एक सिंगल ग्रुप के लिए यूज नहीं किया जाता। बहुत सारे अलग-अलग इन्वेडर्स रहे, बहुत सारे अलग-अलग ग्रुप्स रहे जो रफली पार्थिया से आते हुए जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया है, खासतौर से फर्स्ट सेंचुरी बीसी के पास अटैक करते हुए दिखाई देते हैं। इन सारे ग्रुप्स को आप शाका पहलवा या साइथो पार्थियन के तौर पे डिफरेंशिएट मार्क कर सकते हैं। जो हिस्ट्री है साइथो पार्थियन या शाका पहलवास की, उनके रूल की इंडिया में, ये जनरली हमें मिलती है उस वक्त के जो इंस्क्रिप्शंस हैं, उस वक्त के जो सिक्के या कॉइन्स हैं उनसे। जैसे एक इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शन हमें मिलता है तक्षशिला में, और वो मेंशन करते हैं उस वक्त के एक शाका किंग थे जिनका नाम था मोगा, और उनके एक क्षत्रप थे या क्षत्रप गवर्नर भी हुआ करते थे, वाइसरॉय हुआ करते थे, उनका नाम था पतेका।
मोगा को आइडेंटिफाई किया जाता है मोआ या माउस के थ्रू, और इनका नाम हमें मिलता है बहुत सारे कॉपर या सिल्वर कॉइन्स के ऊपर, जो बड़े सिमिलर से दिखाई देते हैं उन कॉइन्स के साथ जो इंडो ग्रीक्स ने उस वक्त इशू किए होंगे। और एक जो सीरीज है सिल्वर कॉइन्स की, वो हमें जो ग्रीक गॉड जीयस हैं उसको रिफ्लेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं, जिनके लेफ्ट हैंड में एक मेस है। इसके अलावा नाइकी या जो गॉडेस ऑफ विक्ट्री है, जीत के जो भगवान है, वो राइट पाम में होल्ड करते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा यह भी एक पॉसिबिलिटी है कि उस वक्त के मोगा या मोआ या माउस ने गंधारा रीजन को कॉन्कर किया होगा, जीता होगा इंडो ग्रीक्स के हाथों। लेकिन ऐसा लगता है कि इंडो ग्रीक्स ने कुछ दिनों बाद वापस से मोगा को पछाड़कर फिर से अपना कब्जा जमा लिया होगा, शायद खास तौर से जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, गंधारा पार्ट है इंडियन सबकॉन्टिनेंट का, उस पे। और कई सारे ग्रुप्स जो साइथो-पार्थियन किंग्स या इस ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हैं, डिनोमिनेट करते हैं, उनकी इंफॉर्मेशन उनके कॉइन से मिलती है, जैसे वोनोनीज, जैसे स्पेलरिसिस, अजेसिस वन, एजिलाइसिस एंड अजेसिस टू। कई सारे जो कॉइन हैं ये हमें को जॉइंट रूल, मतलब दो किंगडम एक साथ या दो किंग एक साथ रूल करते हो, उसको भी रिफ्लेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं। फॉर एग्जाम्पल स्प्लराइसिस, ऐसा लगता है कि इनिशियली जो वोनोनीज के सबॉर्डिनेट हुआ करते थे, उनके नीचे काम करते थे, टाइम के साथ अपने आप में खुद एक इंडिपेंडेंट किंग बन गए और इस वजह से को रूलर भी हो सकते हैं स्प्लराइसिस और अजेसिस वन या अजेसिस वन एंड अजेलिसिस, इनके भी को जॉइंट रूल के कॉइन्स हमको उस वक्त दिखाई देते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट नोट करने की चीज यह भी है कि जो विक्रम एरा है, जो 58 या 57 बीसी को रिप्रेजेंट करता है, इंडिया में जो अभी भी यूज होता है, एक समय पे वोनोनिस का असेशन कब हुआ, राजा कब बने, उसको रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई दिए। और Vonones earliest independent Parthian ruler, खासतौर से ईस्ट ईरान के, उनको रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन टाइम के साथ ये व्यू थोड़ा सा इवॉल्व हुआ और अब ऐसा लगता है कि विक्रम एरा की शुरुआत 58 या 57 बीसी, ऐसा लगता है अजिजिस वन का सेशन या जब वो राजा बने उसको शायद रिप्रेजेंट करता हुआ ज्यादा सूटेबल हो। इसके अलावा जो मालवाज हैं, जो शुरुआत में पंजाब में रहे और शाकास के डोमिनियन उनके अंडर रहे, उन्होंने भी टाइम के साथ राजस्थान में नॉर्थ वेस्ट से एंटर करना शुरू कर दिया हो, माइग्रेशन शुरू हो गया हो, अपने रूल को स्टैब्लिश करने की कोशिश उन्होंने शुरू कर दी हो। जो वोनोनिस हैं एंड स्पेलराइजेस हैं, इन्होंने रूल किया अफगानिस्तान के कई सारे पार्ट्स में, और अजीजिस वन हैं, इन्होंने अपने कंट्रोल को अफगानिस्तान से बढ़ाते हुए अब जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट का नॉर्थ वेस्ट पार्ट है या उत्तर पश्चिमी पार्ट है, वहां तक एक्सपेंड करना शुरू कर दिया। अजिलिसिस जो हैं, ऐसा लगता है इन्होंने अब सिर्फ नॉर्थ वेस्ट ऑफ इंडिया ही नहीं, मथुरा तक अपने रूल को पुश करना शुरू किया, अपने रूल को स्टैब्लिश करना शुरू किया। इसके अलावा साइथो-पार्थियन रूलर्स शाका पहलवास को रिप्रेजेंट करते हुए एक और इंपॉर्टेंट ग्रुप जिनको कहा जाता है गोंडोफेरेनिस, इनको आइडेंटिफाई किया जाता है किंग गुदुभारा, और ये हमें मेंशन होते हुए दिखाई देते हैं जो हमें इंस्क्रिप्शन मिला है तख्त ए बाही, और ये जो इंस्क्रिप्शन है कहता है कि ये जो किंग गुदुभारा है जो गोंडोफेरेनिस को रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देते हैं, most likely first century C के आसपास नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में रूल करते हुए उस वक्त शायद दिखाई देते हैं। उनके जो कॉइन्स हैं उसमें गोंडोफेरेनिस एसोसिएट करते हैं अपने जो नेफ्यू हैं अबदगैसिस उनके साथ, उनके जो गवर्नर हैं सबदाना या सतवस्त्रा उनके साथ, साथ ही साथ उनके कई सारे जो मिलिट्री गवर्नर्स हैं जैसे अस्पवर्मन और सासा उनके साथ। जो सक्सेसर रहे गोंडोफेरेनिस के वो अल्टीमेटली उनको निकाल दिया गया नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया से। किसने? अगली जो मेजर डायनेस्टी रही वो रही कुशानास। इसका मतलब शुंगास, शुंगास के बाद शाका पहलवास या साइथो-पार्थियंस और इसके बाद कुशानास। शाकाज और साइथो-पार्थियंस ने रूल किया बहुत डायरेक्टली नहीं, लेकिन इनसे पहले जो शुंगाज रहे उसी की तरह गवर्नर्स के थ्रू, सबऑर्डिनेट रूलर्स के थ्रू, जिनको कहा जाता था क्षत्रप एंड महाक्षत्रप, जिन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया इस शाका पहलवा या साइथो-पार्थियन के रूल को एक्सपेंड करने में, एम्पायर को आगे बढ़ाने में। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ईस्ट इंडिया की तरफ जब इन्होंने एक्सपेंड करना शुरू किया साइथो-पार्थियन रूल को, खासतौर से मथुरा के एरिया के आसपास, और यह हुआ अजिलिसिस के रीन के दौरान, तो ऐसा लगता है कि इनको मेजरली असिस्ट या इनकी मदद की होगी उस वक्त के महाक्षत्रप जिनका नाम था राजुवुला। राजुवुला ऐसा लगता है शुरू में क्षत्रप रहे, बाद में इंपॉर्टेंस गेन करके महाक्षत्रप का टाइटल उन्हें मिला, लेकिन ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए अपने आप में मथुरा एरिया में एक इंडिपेंडेंट रूलर की तरह उन्होंने रूल किया। और जब राजुवुला जो महाक्षत्रप रहे इनकी डेथ हुई, तो उसके बाद मथुरा एरिया में इनके गवर्नर बने, सक्सेशन बने इनके ही बेटे सुदाशा। कई सारे जो क्षत्रप थे उनके बारे में कहां से इंफॉर्मेशन मिलेगी? इंस्क्रिप्शन से और कॉइन से। तो दोस्तों ये रहा एक short discussion on the next big group of dynasties, group of rulers. Shaka Pahlavas, Scytho Parthians एक होमोजीनियस ग्रुप नहीं था, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स के बारे में बताते हैं जो नॉर्थ ईरान से लेके कैस्पियन सी के आसपास के एरिया से माइग्रेट होते हैं, क्योंकि इंडो ग्रीस के साथ उनकी लड़ाई या चाइनीज एम्पायर जब कंसोलिडेट होता है सेंट्रल एशिया में, वहां से जब शाकास मूव करते हैं तो वो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के थ्रू होते हुए मथुरा तक दोस्तों पहुंच जाते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आज का हमारा लेक्चर नंबर 22 या lecture number 22 of Ancient History of India आपको पसंद आया होगा। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, जय भारत।